सो दोस्तों यहाँ पे मैं आ चुका हूँ अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन पे। अब यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि कैसे आपको manoj dey jaisa thumbnail क्रिएट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे इमेज साइज पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे कस्टम पर आपको क्लिक करके यूट्यूब thumbnail को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सिंपली आपको ओके कर लेना है। ओके करने के बाद यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा ये जो टेक्स्ट है इसको आपको यहाँ से डिलीट कर लेना है। अब यहाँ पे आपने टेक्स्ट को डिलीट कर लिया। अब यहाँ पे आपको बहुत आसान तरीका बताने वाला हूँ manoj dey jaisa thumbnail बनाने का। यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, वहाँ पे मैंने manoj dey का जो thumbnail है उसका एक PLP file क्रिएट करके अपलोड कर दिया है। आपको उस टेलीग्राम चैनल पे जाना है और उस PLP file को डाउनलोड कर लेना है। अब PLP file को डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है वो आप ध्यान से समझिएगा। जब आप PLP file को डाउनलोड कर लोगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको माई प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। अब माई प्रोजेक्ट पर जैसे ही आप क्लिक करोगे देन यहाँ पे आपको PLP पर क्लिक करना है। PLP पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो भी फोल्डर्स है वो यहाँ पे खुल के आ जाएगा। तो जहाँ कहीं भी आपने उस PLP file को डाउनलोड किया है तो उसको यहाँ पे आपको ढूंढ लेना है, सर्च कर लेना है। जैसे यहाँ पे मेरे पास ये जो PLP file है ये पिक्सल लैब एप्लीकेशन में है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो manoj dey thumbnail dot PLP। तो इस पर मैं क्लिक करूंगा। अब इस पे जैसे ही क्लिक करूंगा देन यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पे आपको ओपन एंड ऐड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे देन यहाँ पे आपको ओके कर देना है। अब जैसे ही आप ओके करोगे तो यहाँ पे आप देख पाओगे आपको कुछ इस तरीके का thumbnail यहाँ पे देखने को मिलेगा, पूरा डिजाइन यहाँ पे देखने को मिलेगा जो कि मैंने खुद क्रिएट किया है। इससे होगा ये कि आप लोगों का बहुत ज़्यादा टाइम यहाँ पे सेव होगा और आप इजीली इस तरीके का thumbnail क्रिएट कर पाओगे। अब PLP का मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको लेयर पर क्लिक करना है। लेयर पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप सारी फाइल्स को देख पाओगे। जितनी भी फाइल इस thumbnail में यूज की गई हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पे इसका मतलब ये है कि आप किसी भी चीज़ को यहाँ पे रिमूव कर सकते हो, किसी भी चीज़ को डिलीट कर सकते हो और कोई भी दूसरी चीज़ आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो आप इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा का पूरा PLP file दे दिया है, तो आप इजीली यहाँ पे अपना thumbnail क्रिएट कर सकते हो। अब देखिए बात आती है कि आपको सेम टू सेम यही thumbnail नहीं चाहिए होगा, आपको अपने टॉपिक के ऊपर कोई दूसरा thumbnail क्रिएट करना है, बाकी आप डिजाइन ये यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे बात आती है कि आपको ये जो टेक्स्ट वगैरह मिलते हैं इनको आप यहाँ पे कैसे क्रिएट कर सकते हो, कैसे एडिट कर सकते हो। तो आपको अपना thumbnail यहाँ पे क्रिएट करना है, तो उसके लिए यहाँ पे आपको क्या करना है, लेयर पे आपको आना है। लेयर पे आने के बाद यहाँ पे आप जो भी चीज़ों को रिमूव करना चाहते हो उनको यहाँ पे आपको रिमूव कर लेना है। जैसे यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अपने इमेज को यहाँ पे रिमूव कर दूंगा। तो यहाँ पे मैंने इमेज को रिमूव कर दिया। उसके बाद यहाँ पे चैट जीपीटी को मैं रिमूव कर दूंगा और यहाँ पे जो हिंदी में टेक्स्ट है इसको रिमूव कर दूंगा। Then उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, और भी चीज़ें जो आप यहाँ पे रिमूव करना चाहते हो, जैसे यहाँ पे मैं इस लोगो को रिमूव कर देता हूँ तो यहाँ पे आपको पूरा ये बैकग्राउंड देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप अपने thumbnail को दोबारा से डिजाइन कर सकते हो। जैसे यहाँ पे अगर आपको अपना इमेज ऐड करना है तो यहाँ पे आपको प्लस पे आना है, फ्रॉम गैलरी पे आना है और जहाँ कहीं भी आपका इमेज है, आपका फोटो है, उसको यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। जैसे यहाँ पे मैं ऐड करूँगा, इस वाले इमेज को अगेन यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। इसको थोड़ा सा छोटा करूँगा और इसको यहाँ पे मैं ऐड कर लूँगा। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने इमेज को ऐड कर लिया। अब बात आती है कि आप टेक्स्ट को कैसे क्रिएट कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, Find My Fonts, इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसका लिंक भी मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहां से आप इसे डाउनलोड कर लेना। अब इसको आपको ओपन कर लेना है, इंटरनेट कनेक्शन को आपको ऑन रखना है। तो जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, एक इमेज का आपको ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, manoj dey का जो भी thumbnail है उसका आपको एक स्क्रीनशॉट क्लिक कर लेना है। स्क्रीनशॉट आपको क्लिक करना है, then उस thumbnail को आपको यहाँ पे ऐड करना है। इस thumbnail को मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जो भी टेक्स्ट आपको क्रिएट करना है सिंपली उस टेक्स्ट को यहाँ पे आपको क्रॉप करना है। जैसे ये वाला टेक्स्ट मुझे क्रिएट करना है तो इसको यहाँ पे मैं सिंपली क्रॉप करूंगा कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इन सभी टेक्स्ट को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पे आप देख पाओगे, इनको यहाँ पे मैं एक एक करके सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे सिंपली आपको नेक्स्ट स्टेप पर आना है। नेक्स्ट स्टेप पर आने के बाद यहाँ पे आप देख पाओगे टेक्स्ट टू मैच का आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और सेम टेक्स्ट जो आपने सेलेक्ट किया है उसको यहाँ पे आपको एंटर कर लेना है। जैसे यहाँ पे आप देख पाओगे मैंने उसको यहाँ पे एंटर कर लिया। अब इसके बाद आपको जिस टेक्स्ट को क्रिएट करना है उसको यहाँ पे आपको टाइप करना है। जैसे यहाँ पे आप देख पाओगे टेक्स्ट टू प्रीव्यू, इस पर आपको क्लिक करना है और इसको यहाँ से आपको कट कर देना है। अब जो भी टेक्स्ट आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हो, क्रिएट करना चाहते हो, उसको यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो यहाँ पे मैं techsun abhishek को क्रिएट कर लेता हूँ, जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा। मैं यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल आपको दिखा रहा हूँ, आप कुछ भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। अब यहाँ पे टाइप करने के बाद आपको सिंपली सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको टाइम देना होगा, यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग होगा और यहाँ पे इस टेक्स्ट से जितने भी मैच होंगे फॉन्ट, वो सारे फॉन्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे सेकंड नंबर पे जो फॉन्ट आपको देखने को मिलेगा सेम यही फॉन्ट है। तो इस पर आपको क्या करना है, आई बटन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जस्ट वंस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो आपका फॉन्ट होगा वो यहाँ पे आपका क्रिएट हो जाएगा। ये गूगल क्रोम में ओपन होगा और यहाँ पे आप देख पाओगे कि आपका जो फॉन्ट है वो यहाँ पे आपके सामने क्रिएट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इसका साइज जो है उसको यहाँ पे आपको थोड़ा सा कम कर देना है। जैसे यहाँ पे साइज को कम करोगे तो आपका जो फॉन्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा। अब इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पे सिंपली आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप इस वाले फॉन्ट को डाउनलोड कर पाओगे। तो यहाँ पे आपने इस फॉन्ट को डाउनलोड कर लिया। अब आपको क्या करना है, अगेन आपको अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन में आना है। Then यहाँ पे प्लस पे आपको क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पे आना है और जो फॉन्ट आपने डाउनलोड किया है उसको यहाँ पे आपको ऐड करना है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये फॉन्ट होगा, इसको आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। अब यहाँ पे नीचे आपको थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको इरेज कलर पर क्लिक करना है, इसको इनेबल करना है। तो यहाँ पे आपका जो कलर है, जो बैकग्राउंड का कलर है, वो यहाँ पे आप इजीली इरेज कर पाओगे। आप सिंपली यहाँ पे डन करना है। डन करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और इसको यहाँ पे व्हाइट कलर आपको दे देना है। सिंपली यहाँ पे आपको व्हाइट कलर दे देना है। तो आपका जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे आ चुका है। अब इसको सेट कैसे करना है, तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे क्रॉप पे आना है। क्रॉप पे आने के बाद इस टेक्स्ट को यहाँ पे आपको क्रॉप करना है। अब क्रॉप करने के बाद इसको यहाँ पे आपको छोटा कर लेना है कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब अगेन आपको इसको कॉपी करना है और यहाँ पे क्रॉप पे आना है और नीचे वाले टेक्स्ट को आपको क्रॉप कर लेना है। इसको यहाँ पे डन करना है। अब यहाँ पे आपको इसको ऐड कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख पाओगे मैंने अपने नाम का यहाँ पे जो टेक्स्ट है वो क्रिएट कर लिया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इंग्लिश वाला जो फॉन्ट है, जो टेक्स्ट है, उसको आप क्रिएट कर पाओगे। अब यहाँ पे बात आती है कि जो हिंदी में फॉन्ट था उसको आप कैसे क्रिएट कर पाओगे। तो उसके लिए आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको गूगल क्रोम को ओपन करना है। अब यहाँ पे आपको होम पेज पे आना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है फॉन्ट मीम, ठीक है। यहाँ पे आपको फॉन्ट मीम सर्च करना है। जैसे ही आप फॉन्ट मीम सर्च करोगे तो ये वाला साइट आपके सामने ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है। नीचे यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे जो हिंदी लिखा हुआ आपको मिल रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक टेक्स्ट मिलेगा, उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। ये वाला हिंदी वाला टेक्स्ट आपको मिलेगा, इसको आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद ऊपर में जो भी टेक्स्ट आपको क्रिएट करना है उसको यहाँ पे टाइप करना है। जैसे यहाँ पे मैं टाइप कर लेता हूँ, से पूरा करें, ठीक है। तो हिंदी में यहाँ पे आपको टाइप करना है से पूरा करें।
इसको मैंने टाइप किया। अब टाइप करने के बाद सिंपली नीचे आपको जनरेट पर क्लिक कर देना है। जनरेट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका जो टेक्स्ट है वो आपके सामने आ जाएगा। अब इस पर आपको टैप करके रखना है और इसको डाउनलोड कर लेना है। ये अपना टेक्स्ट यहाँ पे डाउनलोड हो गया। अब यहाँ पे अगेन आपको पिक्सल लैब में आना है और यहाँ पे प्लस पे आपको क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पे आपको जाना है और उस टेक्स्ट को यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। ये टेक्स्ट यहाँ पे आ चुका। अब इसको अपन इसको छोटा करेंगे कुछ इस तरीके से। छोटा करने के बाद इसको यहाँ पे मैं सेट कर लूँगा कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे इसका कलर आपको चेंज करना है तो यहाँ पे आपको कलर पे आना है और इसको इनेबल करना है। अब सिंपली यहाँ पे आपको इसको ग्रीन कलर दे देना है कुछ इस तरीके से और अपने हिसाब से आपको इसको सेट कर लेना है। तो इस तरीके से मैं फॉर एग्जांपल आपको बता रहा हूँ, पूरा डिजाइन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पे टेक्स्ट को क्रिएट कर पाओगे और अपना प्रोफेशनल thumbnail आप क्रिएट कर पाओगे। तो इस वीडियो से मैंने आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम यहाँ पे जो है सेव किया है। तो मैं होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और आगे भी आप ऐसे लेटेस्ट thumbnail के PLP file लेना चाहते हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आज से मेरे जो भी thumbnail हैं उन सभी thumbnail का PLP file आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। और जितने भी वीडियो ट्यूटोरियल हैं, जितने भी टेक्स्ट या जो भी यहाँ पे आपको नया डिजाइन करना होगा उस सभी चीज़ के ट्यूटोरियल आपको इस चैनल पे मिलेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से manoj dey जैसे thumbnail को क्रिएट कर पाओगे। अगर आपको किसी और क्रिएटर के thumbnail को क्रिएट करना है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा अलग से, तो आप उनके जैसे thumbnail को भी क्रिएट कर पाओगे।